आप सभी स्नेही मीठे मीठे प्यारे प्यारे भाई बहनों को ओम शांति। शांति के सागर, प्यार के सागर, बेहद के बाप के बच्चों को ओम शांति। ओम शांति। आज के ईश्वरीय महावाक्य एक छ दो हजार बाईस का मुरली है। आज ज्ञानदाता सर्व कल्याणकारी विश्व कल्याणकारी सर्वशक्तिमान बाप ने हम मास्टर सर्वशक्तिमान बच्चों से कहा, मीठे बच्चे, सदा ईश्वरीय सेवा में बिजी रहो तो बाप से लव बढ़ता जाएगा, खुशी का पारा चढ़ा रहेगा। मुरली का प्रश्न है, नज़र से निहाल होने वाले बच्चों की दिल में कौन सी खुशी रहती है? उत्तर में बाबा ने कहा, उनके दिल में स्वर्ग के बादशाही की खुशी रहती है क्योंकि बाप की नज़र मिली, अर्थात वर्षे के अधिकारी बने। बाप में सब समाया हुआ है। प्रश्न है, बाप बच्चों को रोज भिन्न भिन्न ढंग से नए पॉइंट्स क्यों सुनाते हैं? उत्तर में बाबा ने कहा, क्योंकि बच्चों की अनेक जन्मों की दिल पूरी करनी है। बच्चे बाप द्वारा नई नई पॉइंट्स सुनते हैं तो बाप के प्रति लव बढ़ता जाता है। गीत है तूने रात गवाई सो के। ओम शांति। बच्चे बैठे हैं नजर लगाकर, बाप भी देख रहे हैं आत्मा को और इस शरीर को। बच्चे भी देख रहे हैं, देखने में मज़ा आता है व सुनने में मज़ा आता है, क्योंकि सुनना तो बहुत बहुत हुआ, बहुत ही ज्ञान आदि ढेर का ढेर सुना है। तुम नंबर वन भगत हो, तुमने ही सबसे जास्ती भक्ति की है। वेद शास्त्र ग्रंथ गीता गायत्री जप तप दान पुण्य हाँ, आदि सब पढ़े किए हैं। बहुत सुनते हैं, बाप समझाते हैं, कब से लेकर यह सुने हैं, जब से यह निकले हैं बहुत सुना है। बाकी बाप से नज़र मिलाना सो अभी ही होता है। नज़र से निहाल होते ही हैं। यह एक श्लोक भी है, नज़र से निहाल स्वामी किंदा सतगुरु। नज़र से निहाल स्वामी किंदा सतगुरु। गुरु भी है, स्वामी भी है। सजनियों का नज़र के सामने बैठे हैं, नज़र से ही बाप को जानते हैं कि उससे हमको विश्व का मालिक बना मिलता है। बाप को देखने से दिल खुश हो जाती है क्योंकि बाप से ही सब कुछ मिलता है।
बाप में ही सब कुछ समाया हुआ है। जब बाप मिला, नज़र के सामने बैठे हो तो ज़रूर बच्चों को स्वर्ग की बादशाही का नशा भी चढ़ेगा। पहले बाप का नशा, फिर वे बादशाही का नशा। हम जानते हैं, हम अभी बाप के सामने बैठे हैं, देह अभिमान अभी निकल रहा है। हम आत्माएँ इस शरीर के साथ चक्र लगाते, पार्ट बजाते बजाते अब हमारा बाप भी सम्मुख बैठा है। बाप के साथ खुशी होती ही है वर्षे की। बच्चे जब बड़े होते हैं तो बुद्धि में आता है, हम बैरिस्टर का, इंजीनियर का, बादशाह का बच्चा हूँ, मैं बादशाही का मालिक हूँ। यहाँ तुम जानते हो बाप से हमको स्वर्ग का वर्षा मिलता है। बाप को देखने से बच्चों को स्थायी खुशी होनी चाहिए। इसको ही रूह रिहान कहा जाता है। जो सुप्रीम बाप है सबका, वह बैठ आत्माओं से बात करते हैं। आत्मा इस शरीर द्वारा सुनती है। यह एक ही बार ऐसा होता है कि बाप को याद करते करते जब वह आते हैं और नज़र मिलाते हैं तो 21 जन्मों के लिए वर्षा देते हैं। यह तुम बच्चों को याद रहना चाहिए। बच्चे जो हैं वह भूल जाते हैं, भूलना नहीं चाहिए। बाबा की नज़र के सामने होने से ही समझते हैं हम बाबा के साथ बैठे हैं। बाबा को देखने से खुशी का पारा चढ़ता है और बाप बैठ नई नई पॉइंट्स समझाते हैं। बाप से बच्चों का पूरा लव हो जाए, आत्मा अपनी दिल पूरी कर दे क्योंकि बिछड़ी हुई है। अनेक प्रकार के दुख देखे हैं, अब सम्मुख बैठे हैं तो देखकर हर्षित होने चाहिए। बाप के सम्मुख होने से हर्षित होते हो, बाप से दूर होने से भी इतना हर्षित बना रहता है। विवेक कहता है बाहर तो बहुत बातें सुनते हैं तो बुद्धि और तरफ चली जाती है। यह जो मधुबन में बच्चे बैठे हैं सम्मुख सुनते हैं, बाबा प्यार से कोशिश करते हैं, देखो तुम्हारा कितना मीठा कितना प्यारा बाबा है, तुमको स्वर्ग में जाने के लायक बना रहे हैं। बच्चे स्वर्ग के मालिक थे, अब ड्रामा अनुसार सब कुछ गंवा दिया है। राज्य गंवाना और पाना यह तो बड़ी बात नहीं, तुम ही इस बात को जानते हो।
दुनिया में करोड़ों आत्माएँ हैं, परंतु कोटों में कोई मुझे पहचानता है। मैं क्या हूँ और कैसा हूँ? मैं जो हूँ, जैसा हूँ, मेरे द्वारा क्या मिलता है? यह समझते हुए भी वंडर है जो माया भुला देती है। ऐसे नहीं कि सम्मुख वालों को माया भुलाती नहीं है, सम्मुख वालों को भी माया भुलाती है। शिव बाबा में भी पूरा लव होना चाहिए। लव कैसे बढ़े जो बाबा से हम उच्च वर्षा लेवें। बाप कहेंगे खिदमत माना सेवा करो। बाप बच्चों की खिदमत करते हैं, बच्चे जानते हैं बाबा दूर देश से आया है। निश्चय बुद्धि बच्चों को कभी डगमग नहीं होना चाहिए, मूंझना नहीं चाहिए। परंतु माया बहुत जबरदस्त है। बाबा तो श्रृंगार रहे हैं, मनुष्य को देवता बनाते हैं। यह स्कूल है ही देवता बनाने बनने का। पवित्र दुनिया का मालिक बनने के लिए यह मेहनत है। बाबा सिर्फ कहते हैं मुझे याद करो। मनुष्य जब मरते हैं तो उनको कहते हैं राम को याद करो, परंतु राम को जानते ही नहीं तो याद से कोई फायदा ही नहीं। तुमको तो बाप की पूरी पहचान है, तुम आते ही हो शिव बाबा के पास। वह तो निराकार है, क्रिएटर है। क्रिएट कैसे करेंगे? प्रजा ब्रह्म, प्रजापिता ब्रह्मा को क्रिएट, क्रिएटर कहते हैं। हुँ? बाबा कहते हैं मैं हूँ निराकार और क्रिएटर हूँ, तो क्रिएट कैसे करेंगे? प्रजापिता ब्रह्मा को भी क्रिएटर कहते हैं, क्योंकि वो जो ऊंच ते ऊंच बाप है, वो जो डायरेक्टर क्रिएटर है, वो इस साकार लोक में आकर प्रजापिता के तन में आकर प्रजापिता को क्रिएट करते हैं ना। क्रिएटर प्रजापिता के द्वारा ही फिर नई दुनिया की रचना होती है ना, रचता बाप कराते हैं, तो फिर प्रजापिता ब्रह्मा को भी क्रिएटर कहते हैं। ब्रह्मा द्वारा मनुष्य सृष्टि पैदा होती है, इसलिए प्रजापिता ब्रह्मा कहा जाता है। तुम अब ब्राह्मण बने हो तो तुम्हारी आत्मा अब अच्छी रीति जानती है कि हम शिव बाबा के पोतरे ब्रह्मा के बच्चे बने हैं। तुम विजय माला में नज़दीक पिरोए जाएं तो बाबा को बहुत याद करना पड़े। फिर तुम कर्मयोगी भी हो, घर बार संभालते पवित्र रहना है, कमल फूल समान। यह मिसाल कोई सन्यासियों से नहीं लगता है। वह गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान पवित्र रह नहीं सकते। ना किसको कह सकते हैं, जो जैसा है वह ऐसा ही बनाएगा। सन्यासी यह कह नहीं सकते कि कमल समान पवित्र रहो।
अगर कहें ब्रह्मा को याद करो, वह भी हो नहीं सकता। कहेंगे तुमने तो घर बार छोड़ दिया, हम कैसे छोड़े? तुम ही घर गृहस्थ में रह नहीं सके तो दूसरों को कैसे कह सकते? वह राजयोग की शिक्षा दे ना सके। अभी तुम सभी धर्म वालों के राज को समझ गए हो। हर एक धर्म को फिर अपने समय पर आना है। कलयुग से फिर सतयुग होना है। सतयुग के लिए चाहिए आदि सनातन देवी देवता धर्म, और कोई धर्म वाले मनुष्य को देवता बना नहीं सकते। उन्हों को जाना ही मुक्ति में है, सुख है ही स्वर्ग में। जब हम देवी देवता बने तब दूसरे धर्म वाले मुक्ति में जाए। जब हम, जब तक हम जीवन मुक्ति धाम स्वर्ग में नहीं गए हैं तब तक कोई मुक्ति में जा नहीं सकते। स्वर्ग और नरक इकट्ठा रह नहीं सकते। हम जीवन मुक्ति का वर्षा पाएंगे तो जीवन बंध वाले रहने नहीं चाहिए। तुम जानते हो इस समय है संगम, तुम ही कल्प के संगम पर बाबा से मिलते हो, दूसरे कोई मिल ना सके। दूसरे समझते हैं यह तो कलयुग है, हम अभी कलयुग में हैं। बाबा कहते हैं हम अभी कलयुग में नहीं हैं, ऐसा समझते हैं ना। बाबा से स्वर्ग के लिए फिर से वर्षा पा रहे हैं। हम जीते जी मरकर बाप के बने हैं, जो अडॉप्ट होते हैं उन्हें दोनों जहानों का मालूम पड़ता है। फलाने के थे, अब फलाने के बने हैं। वह अपने मित्र संबंधी आदि सबको जानते हैं, दोनों तरफ का मालूम रहता है। तुम बच्चे जानते हो इस दुनिया से हमने लंगर उठा लिया है, अभी हम जा रहे हैं, इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। यह भगवान अपने बच्चों से यानी परमपिता परमात्मा सालिग्राम बच्चों से बात कर रहे हैं, आत्माओं से बात कर रहे हैं। वो दिव्य चक्षु देने वाले परमपिता परमात्मा, हम उस दिव्य चक्षु से उसे देखते और वह भी इसी दिव्य चक्षु को देखते, तो हम आत्माओं से बात करते, अर्थात सालिग्राम से परमात्मा बात करते। भगवान को आना है परंतु जानते नहीं हैं। बाप को ना जानने कारण मूंझ पड़ते हैं। इतनी सहज बात कोई भी नहीं समझते। याद करते हैं, तुम जानते हो हम आत्मा शरीर लेकर पार्ट बजाती हैं, हम परम धाम से आती हैं।
वहाँ परमपिता परमात्मा भी रहते हैं। मनुष्य तो ना आत्मा को ना परमात्मा को जानते हैं। कैसे भगवान आकर मिलेगा, क्या करेगा, कोई भी नहीं जानते हैं। गीता में सारा रॉन्ग लिख दिया है, नाम ही बदल दिया है। बाप पूछते हैं, तुम मुझे जानते हो ना? कृष्ण थोड़े ही ऐसे कहेंगे तुम मुझे जानते हो। उनको तो सारी दुनिया जानती है, वह ज्ञान दे न सके तो ज़रूर समझना समझाना चाहिए। भगवान रूप बदलता है परंतु कृष्ण नहीं बनता। वह मनुष्य के तन में आता है, कृष्ण के तन में नहीं आते हैं। कृष्ण के तन में आने की दरकार ही नहीं, क्योंकि वो तो सतो प्रधान अवस्था में रहने वाला बालक है, जो प्रिंस है संसार का। और जब निर्विकारी सोलह कलाओं से संपूर्ण बालक के तन में कैसे आ सकते, वहाँ तो परमात्मा को आने की दरकार ही नहीं है। तो बाबा कहते मैं रूप बदलता लेकिन परंतु कृष्ण नहीं बनता, वह मनुष्य के तन में आता है, कृष्ण के तन में नहीं आते हैं। और देवी देवताओं के समय पे तो भगवान आते ही नहीं, वो भगवान तो लोप हो जाते हैं और हम आत्माओं से ये ज्ञान भी लोप हो जाता है, तो वहाँ तो प्रारब्धि प्राप्ति है। यह है ब्रह्मा, वह है ही कृष्ण की आत्मा। सिर्फ थोड़े थोड़ी सी बात में भूले हैं। यह है कृष्ण के चौरासवें जन्म की आत्मा, जो फिर आदि में कृष्ण बनता है। अंतिम जन्म में कृष्ण पद पाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हैं। आप देखिए, जो कृष्ण सतो प्रधान अवस्था में रहता है उस समय उसे कृष्ण कहते, लेकिन जब देवी देवता आकर वहाँ मार्ग में गिर कामचिता पर बैठ काले हो जाते, आत्मा काली हो जाती, विकारों में आ जाती, तब किसी को भी देवी देवता तो कहा नहीं जा सकता, वो तो फिर जा आकर चले गए होते हैं, है ना। तो ऐसे ही ठीक वैसे ही यदि हम समझें कि यदि मैंने इस समय इस तन को पहना है और अगले जब ये शरीर छूट दूसरा शरीर लेते हैं तो मैं सेम हूबहू यही उमा और यही नाम से नहीं जानी जाऊंगी, तो मैं फिर कैसे उमा कहलाऊंगी, है ना। तो ऐसे ही कृष्ण को कृष्ण कैसे कह सकते, कृष्ण तो है ही सतयुग में, उसके तन में कैसे आएगा ना। तो अभी तो अंतिम जन्म है कृष्ण की आत्मा ब्रह्मा बाबा, लेकिन वो कृष्ण नहीं है, है ना। तो चौरासवें जन्म की आत्मा जो फिर आदि में कृष्ण बनता है, अंतिम जन्म में कृष्ण पद पाने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हैं, वो खुद पुरुषार्थी हैं, है ना। तो यह कितनी गुप्त बातें हैं, जरा सी बात भूल गई, इसमें बड़ी तिरकमबाजी है। तुम जानते हो हम कृष्ण के घराने के थे।
अब शिव बाबा से फिर राज्य भाग्य ले रहे हैं। हमारी बुद्धि में कृष्ण बैठता नहीं है। मनुष्य तो कह देते हैं, कृष्ण भगवानुवाच, कुछ भी सिद्ध नहीं होता है। गीता में दिखाया है, पाँच पांडव जाकर बचे। कलयुग की आयु लाखों वर्ष दे दी है, इतनी सहज बात भी मनुष्य नहीं जानते हैं। तुम इशारे, कितना इशारे से समझ सकते हो कि हम ही सूर्यवंशी घराने के थे। अब सूर्यवंशी से शूद्रवंशी में आए हैं, फिर ब्राह्मण से देवता बनते हैं। वर्णों को भी बुद्धि में रखना पड़ता है, उन्होंने वर्णों को भी आधा कर दिया है। चोटी ब्राह्मण और शिव बाबा को भूल गए हैं, बाकी देवता क्षत्रिय वैश्य शूद्र दिखा दिए हैं। ब्राह्मण तो जरूर चाहिए ना, ब्रह्मा की औलाद कहाँ गई? यह कोई की बुद्धि में नहीं बैठता। तुमको बाप अच्छी रीति समझाते हैं, तुमको बुद्धि में अच्छी रीति धारण करना है। जो नॉलेज बाप की बुद्धि में है वह तुम्हारे में भी रहनी चाहिए। मैं तुम आत्माओं को आप समान बनाता हूँ। जो सृष्टि चक्र की नॉलेज मेरे में है वह तुम्हारी बुद्धि में है, बुद्धि में भी है और बुद्धिमान चाहिए। बाबा के साथ योग भी और घड़ी घड़ी विचार सागर मंथन होता रहे। बाबा कहते हैं मेरे साथ में योग रहे और घड़ी घड़ी मेरे महावाक्यों का, चाहे मेरी याद किसी भी रीति करो, लेकिन घड़ी घड़ी विचार सागर मंथन होता रहे। जैस ठीक वैसे ही जैसे गाय सुबह में भोजन कर लेती है, घास खा लेती है, तो फिर वो जुगाली से अपना डाइजेशन डाइजेस्ट करने के लिए क्या करती है, जुगाली करती है। ऐसे ही तुम बच्चों को चाहे मुरली हो, चाहे बाबा के ये चौरासी का चक्र हो, चाहे स्वदर्शन चक्र हो, और चाहे सतयुग के नज़ारे देखना हो, चाहे अपना परम धाम के नज़ारे को देख करके आना हो, इसी सब में लगे रहो, ऐसे ही जुगाली करते रहो, ऐसे ही सागर मंथन होता रहे। तुम अब सम्मुख बैठे हो, समझते हो, बाबा तो बिल्कुल सहज समझाते हैं, कहते भी हैं आत्मा परमात्मा सतगुरु ददा दलाल के रूप में पढ़ाते हैं, दलाल अथवा सौदा कराने वाला। बाप इन द्वारा आकर अपने आप अपने साथ सौदा कराते हैं। तुम जानते हो दलाल को याद नहीं करना है, है ना। मीडिएटर को याद नहीं करते ना, कहते हैं ना कि अगर किसी से ज़मीन खरीदनी हो तो डायरेक्ट बात करो। अगर हम किसी दलाल के थ्रू जाएंगे तो हमारा बहुत सारा पैसा भी वेस्ट होगा और झूठ में भी फंस सकते हैं। क्या पता सच है कि नहीं है, क्या पता वो ज़मीन सच में सुलझी हुई है या कोई कोई केसों में उलझी हुई है तो ना जाने कैसे कैसे मिल जाते हैं। तो इसलिए बाबा भी कहते हैं कि दलाल अथवा सौदा कराने वाला बाप इन द्वारा आकर अपने साथ सौदा कराते हैं। तुम जानते हो दलाल को याद नहीं करना है। दलाल से कनेक्शन रख करके डायरेक्ट परमात्मा तक तो पहुँच नहीं सकते। दलाल द्वारा हमारी सगाई होती है शिव बाबा से। तुम सब बीच वाले दलाल हो। कहते हैं परमपिता परमात्मा से तुम्हारा क्या संबंध है? तुम सगाई कराने की युक्ति रचते हो, फिर प्रजापिता का नाम भी देते हो। वर्षा शिव बाबा से मिलता है। स्वर्ग का रचयिता ही है वह। जीव आत्माओं की परमात्मा के साथ सगाई होती है। सगाई की थी, वर्षा पाया था, फिर से पाते हैं। तुम जानते हो हमारा कल्प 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 के संगम युग का यही धंधा है और कोई भी आत्माएँ की परमात्मा से सगाई नहीं होती। सगाई भी उनसे कराते हैं जो विश्व का मालिक बनाते हैं। यह है ऊँचे ते ऊंच रूहानी सगाई। रूहानी सगाई करना कल्प कल्प बाप से ही सीखते हैं। कल्प कल्प ऐसा होता है। कल्प कल्प मनुष्य से देवता जरूर बनते हैं। देवता फिर से मनुष्य बनते हैं। मनुष्य तो मनुष्य ही है, परंतु क्यों लिखा है मनुष्य से देवता किए? क्योंकि देवता धर्म स्थापन करते हैं। तुम भी जानते हो इस सगाई से हम मनुष्य से देवता बन रहे हैं। सब कहते हैं क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले भारत हेवन था, परंतु बुद्धि में नहीं आता है। भारत पहले स्वर्ग था। अभी भी कितने मंदिर बनाते हैं, परंतु सबकी उतरती कला है, हमारी है चढ़ती कला। चढ़ती कला में एक सेकंड लगता है। आज मीठे मीठे सी लाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, सबका साथी सबका सहारा, मेरा तो शिव बाबा एक, दूसरों ना कोई। हाँ, मेरी आत्मा मीरा की तरह मेरे कृष्ण की दीवानी, मेरे निराकार राम प्रभु की दीवानी है ना, मेरे प्यारे परम प्रिय परम पिता परमात्मा।
है ना? प्राणों से प्यारे बाप दादा की दीवानी। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहला, बाबा ने कहा कभी भी किसी बात में मूंझ कर निश्चय में ऊपर नीचे नहीं होना है। घर बार संभालते कर्म योगी होकर रहना है। विजय माला में नज़दीक आने के लिए पवित्र ज़रूर बनना है। दूसरा, बाबा ने कहा बुद्धिमान बनने के लिए ज्ञान का विचार सागर मंथन करना है। सदा खिदमत सेवा में तत्पर रहना है। आप समान बनाने की सेवा करनी है। वरदान बाबा ने बच्चों को दिया, बाबा शब्द की स्मृति से हद के मेरेपन को अर्पण करने वाले बेहद के वैरागी भव। कई बच्चे कहते हैं मेरा यह गुण है, मेरी यह शक्ति है, यह भी गलती है। परमात्मा then को मेरा मानना यह महापाप है। कई बच्चे साधारण भाषा में बोल देते हैं मेरे इस गुण को, मेरी बुद्धि को यूज़ नहीं किया जाता, लेकिन मेरी कहना माना मैला होना, मैं से मन मैला होता है और तेरा कहने से हल्का हो जाता है, है ना? तो मन साफ हो जाता है। किसका? तेरा माना उसका। तो यह भी बाबा कहते हैं जो मेरी कहना है माना मैला होना है, यह भी ठगी है। इसलिए इस हद के मेरेपन को अर्पण कर सदा बाबा शब्द याद रहे, तब कहेंगे बेहद बेहद के वैरागी आत्मा। दुनिया में होंगे हजारों शब्द, लेकिन हमारी दुनिया में दो ही शब्द, मेरा बाबा, मीठा बाबा, है ना? तो यही दो शब्द हैं खजानों की चाबी, और इसी चाबी को इस्तेमाल कर हमें विश्व में राजाई प्राप्त करना है। तो मेरेपन के हद को बेहद में बदली करने के लिए मेरा बाबा याद रखें। आज का स्लोगन बाबा ने दिया, अपनी सेवा को बाप के आगे अर्पण कर दो तो सेवा का फल और बल प्राप्त होता रहेगा। अपनी सेवा को बाप के आगे अर्पण कर दो तो सेवा का फल और बल प्राप्त होता रहेगा। कई बार हम बाबा के सामने सम्मुख बैठ कुछ भी नहीं, सिर्फ सिर्फ उस निराकार परमपिता परमात्मा को देखने की भी दरकार नहीं, सिर्फ उसे बुद्धि से याद करते रहो तो जो आपके मन में है ना, सब कुछ उसके पास तक पहुंच जाता है। सिर्फ उनके पास बैठने मात्र से आपका सारा जो भी मन में है वो संपूर्ण आपको मिल जाता है, आपको वह प्राप्ति हो जाती है। तो इसी तरह से अपनी सेवा को बाप के आगे अर्पण कर दो। मेरा कुछ भी नहीं है, आज मैं जो भी मुख से शब्द निकाल रही हूँ वो सिर्फ मेरी कर्मेंद्रियों का सहारा है, बाकी सब कुछ तेरा है बाबा। मेरी उंगली तेरा बल, मेरा नाम तेरा काम, मेरी महिमा ऊपर बैठ करन करावन हार के करा रहा है और हम यहाँ बैठे नाम कमा रहे हैं और परमात्मा हमें गुप्त रीति नाम बाला कर रहा है हमारा। तो यह जब आप अंतर मन में इस तरह से भाव रखेंगे बाबा के प्रति तो आप बहुत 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 नशे में रहेंगे, बाप के लव में लीन हो जाएंगे, उस प्यार के सागर की लहरों में सदा लहराते रहेंगे और उड़ते रहेंगे हल्के बन करके, ऐसे मुस्कुराती, चहकती, लहकती, बादलों से ऊपर उड़ती सर्वशक्तिमान पिता के बच्चे बन करके, और भी हम जैसे आत्माएं साथ साथ उड़ते हुए उस बादलों को, उस सूक्ष्म वतन से भी पार जा कर के हम परम धाम के निवासी सभी आत्माएं अपने अपने कक्ष में बैठी हैं, ना किसी से कोई लेना ना देना, ना किसी से झूठ ना झपाट, ना कपट ना छल, सिर्फ और सिर्फ मेरा बाबा और मैं, मेरा बाबा और मैं, मैं और मेरा बाबा, मैं और मेरा बाबा, यही आपको सब कुछ दिलाएगा। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाप दादा, शुक्रिया आप सभी का।